ये सरकार नमस्कार, माहौल जबरदस्त शानदार। CA, CS और CMA Final के स्टूडेंट्स जिनके भी एग्जाम्स May 24, Nov. 24 या उसके बाद होने वाले हैं, सरकार this video is for you guys. सरकार जिनके भी एग्जाम्स May 24 में फुल फ्लेजेड पढ़ाई चालू हो गई होगी, क्योंकि सर न्यू स्कीम जब लॉन्च हुई उसके बाद आईसीए के धीरे धीरे मॉडल स्टार्ट हुए, Lectures भी फैकल्टीज के स्टार्ट हुए एंड सर आपकी पढ़ाई के लिए आपको टाइम हो सकता है सर सफिशिएंट मिला, मोर देन सफिशिएंट नहीं मिला, इसलिए आप फुल फ्लेजेडली शायद लग गए होंगे। एंड जिनके भी एग्जाम्स Nov. 24 या उसके बाद है, सरकार I hope पढ़ाई आपकी भी स्टार्ट हो गई होगी, क्योंकि सर अगर आपने टाइमली पढ़ाई स्टार्ट कर दी होगी तो ही जाके टाइमली सिलेबस कंप्लीट होगा एंड आप उसको प्रॉपरली रिवाइज कर पाएंगे। तो सरकार जिनके भी एग्जाम्स May 24, Nov. 24 या उसके बाद है, उनके लिए इनडायरेक्ट टैक्स का नया बैच हम अनाउंस कर रहे हैं थ्रू दिस वीडियो। सरकार देखिए इस बार हमने कौन कौन से बैच अनाउंस किए। आप CA, CS या CMA Final, इन तीनों में से कोई भी कोर्स अगर आप कर रहे हो, this batch is relevant for you guys. सरकार आपके एग्जाम्स May 24 में हो, Nov. 24 या उसके Onwards हो, या CS और CA में है तो जून या दिसंबर या उसके बाद अगर आपके एग्जाम्स है, yes this batch is relevant for you guys. सरकार हमने इस बार तीन बैच अनाउंस किए, तीन तरह के बैच अनाउंस किए हैं सर। अब तीन बैचेस के नाम क्या है? सबसे पहला batch number 1, regular in depth full course batch, ये लगभग 160 आवर्स का होगा। बैच नंबर 2, जिनके पास टाइम लिमिटेड होता है पर उनको इनडायरेक्ट टैक्स पहली बार पढ़ना है पर पूरा पढ़ना है साहब, भाग दौड़ के नहीं पढ़ना है, तो उनके लिए एग्जाम फोकस होते हुए exam oriented full course batch भी इस बार हमने लॉन्च किया है। And sir Fasttrack Batch, ये बैच होगा लगभग 70 75 आवर्स का and exam oriented full course batch लगभग 115 आवर्स का होगा। सरकार ध्यान दीजिए, ये तीनों बैचेस में फर्क क्या है, ये तीनों बैचेस के फीचर्स क्या है, किसको ये बैच लेना चाहिए, किसको कौन सा बैच नहीं लेना चाहिए, ये बैच, ये वीडियो आपको सारी इंफॉर्मेशन दे देगा। सरकार सबसे पहली बात, अपना जो super hit full course in depth batch ये जो होता है, this is around 160 hours full course in depth batch है। इसमें हर एक कॉन्सेप्ट हम इन डेप्थ जाके पढ़ते हैं, समझते हैं, सीखते हैं। तो सरकार केवल एग्जाम से नहीं, जिंदगी भर अगर आप इनडायरेक्ट टैक्स में काम करते हो तो माहौल बनने वाला है इस बैच को अगर आपने लिया तो। एंड Exam Oriented Batch जो होता है, this is also full course batch, इसमें कोई टॉपिक ऐसा नहीं जो हमने नहीं पढ़ाया है, एवरीथिंग इज कवर्ड, वो भी डिटेल में पढ़ाया गया, पर हाँ एग्जाम को मद्देनजर रखते हुए इसको कवर किया गया है 115 आवर्स में। Okay, and Fasttrack Batch का ड्यूरेशन है लगभग लगभग 75 आवर्स। अब सर आप कहेंगे इन तीनों बैच में फर्क क्या है, जब सर तीनों ही बैच में आप सारे टॉपिक कवर कर रहे हो। अच्छा हाँ एक बात और सर, फुल कोर्स हो, एग्जाम ओरिएंटेड हो या फास्ट ट्रैक बैच भी है, उसमें भी सारे टॉपिक कवर है। मतलब फास्ट ट्रैक बैच में भी ऐसा नहीं किया कि कोई टॉपिक कवर नहीं किया, every topic is covered. So what is the difference सरकार, ये आवर्स का डिफरेंस क्यों है सर? ये देखिए मेन रीजन यहां पे आपको समझ में आएगा। ऑल कॉन्सेप्ट क्या इन डेप्थ पढ़ाए गए हैं, अच्छा, इन डेप्थ का मतलब क्या होता है? टाइम ऑफ सप्लाई के एग्जांपल के लिए बता रहा हूं मैं आपको। टाइम ऑफ सप्लाई क्या होता है, टाइम ऑफ सप्लाई ये बताया हमने फास्ट ट्रैक बैच में। क्या होता है, वो क्यों होता है, कैसे होता है, टाइम ऑफ सप्लाई के प्रोविजंस कहां से आए, क्यों बने, वो सब हम पढ़ाते हैं कहां पर, full course regular in depth batch में। मतलब वो प्रोविजंस क्यों बने, उसका बैकग्राउंड क्या था, हिस्ट्री क्या था, सब कुछ बात करते हैं हम। अब सर आप कहेंगे साहब एग्जाम ओरिएंटेड में क्या किया, तो एग्जाम ओरिएंटेड में हमने क्या किया, उस बैच को इस तरह से स्मार्टली हमने डिजाइन किया है, ड्राफ्ट किया है कि सरकार जिन टॉपिक्स को मुझे लगता है इन डेप्थ जाके उनका सारा कॉन्सेप्ट इन डेप्थ, जैसे क्या टॉपिक होता है, टॉपिक क्या है, वो क्यों आया, कैसे बना, टाइम ऑफ सप्लाई क्या होता है, कैसे होता है और क्यों इस टाइम ऑफ सप्लाई के सेक्शन को इस तरह से बनाया हुआ है, वो सारी चीजें टॉपिक वाइज हमने डिसाइड किया है किस टॉपिक का हमको आपके एग्जाम्स के लिए देना चाहिए, किस टॉपिक का हमको इतना आपके एग्जामिनेशन के लिए अगर इस इतना डेप्थ में नहीं गए तो भी चल जाएगा। वो हमने ये किया है एग्जाम ओरिएंटेड में, बहुत ही स्मार्टली एक एक टॉपिक पे थॉट्स देके हमने 115 आवर्स में ये बैच डिजाइन किया है। सो क्या सारे कॉन्सेप्ट इन डिटेल हमने कवर किए हैं, मतलब व्हाट, हाउ एंड व्हाई। जैसे सर वैल्यू क्या होता है, जिस प्राइस पे ट्रांजैक्शन हुआ है that's what is called value. Value में क्या क्या इंक्लूड करना है, क्या क्या एक्सक्लूड करना है, तो क्या इंक्लूड करना है और क्या एक्सक्लूड करना है, केवल इतनी सी बात करी हमने फास्ट ट्रैक बैच में। अब कोई ट्रांजैक्शन में कोई पर्टिकुलर एक्सपेंस इंक्लूड होगा कि नहीं होगा, और अगर इंक्लूड होगा तो क्यों होगा और एक्सक्लूड होगा तो क्यों होगा, ये इतना इन डेप्थ जाके हमने बात करी है In-Depth Full Course batch में भी, प्लस खास बात एग्जाम ओरिएंटेड बैच में भी। टाइम ऑफ सप्लाई क्यों आया, कैसे आया, किस तरह से सेक्शन बने, ये सब बातें हमने करी एग्जाम ओरिएंटेड में भी। इनपुट टैक्स क्रेडिट, एक एक लाइन एक एक वर्ड का हमने पूरा ऑपरेशन जो फुल कोर्स बैच में किया, सेम हमने एग्जाम ओरिएंटेड में भी किया। पर वक्त की लिमिटेशन को ध्यान में रखते हुए कुछ टॉपिक जहां हमको लगता है कि यहां पर अगर इतना डेप्थ में हम नहीं गए पर फिर भी बच्चों को एग्जाम्स के पर्पस के लिए एवरीथिंग विल बी क्लियर्ड और सर सारे क्वेश्चन आपके सोल्व हो जाएंगे, वो सब हमने एग्जाम ओरिएंटेड में किया है साहब। पर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जितने भी, सप्लाई का डेफिनेशन हो गया, लेवी हो गया, time of supply, value of supply, input tax credit, composition scheme, reverse charge mechanism, place of supply जिसको आईजीएसटी एक बोलते हैं हम सरकार, ये सारे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो जीएसटी का पूरा मेन कमांड रखते हैं, जिसके अंदर लगभग लगभग 50 मार्क के क्वेश्चन तो बन ही जाते हैं, वो सब हमने इन डेप्थ एक एक चीज हमने बात करी है fast track batch, sorry exam oriented batch में भी। पर जो टॉपिक केवल एग्जामिनेशन के लिए मुझे लगता है कि प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत काम होते हैं, प्रैक्टिकल लाइफ के लिए आपको नॉलेज बहुत जरूरी है कि यार अपील्स की बात कर ले हम, चलो।
डिमांड रिकवरी की बात कर ले, शो कॉज नोटिस सर होता है, क्या होता है, कैसे होता है, उसका इन डेप्थ हमने बात करी है In-Depth Full Course बैच में। पर एग्जाम ओरिएंटेड में हमने इतनी इन डेप्थ बात नहीं करी क्योंकि एग्जाम्स के लिए जो रिलेवेंट है उतना हमने बात करी है, वहां पर हमने इन डेप्थ प्रैक्टिकल लाइफ में जाके बात नहीं करी है। सो, इस तरह से हमने फुल कोर्स को डिजाइन किया है। फुल कोर्स में तो हर टॉपिक इन डेप्थ बात करी है। फास्ट ट्रैक के अंदर जो मुझे लगता है कि एग्जाम्स के लिए आपको पहले कॉन्सेप्ट बहुत डिटेल में आना चाहिए, वो कॉन्सेप्ट आएगा तो ही आगे के चैप्टर्स आपको समझ में आएंगे, वो तो हमने फुल डिटेल के अंदर बात करी है। और जो टॉपिक मुझे लगता है कि आगे जो आपने बैकग्राउंड पढ़ लिया है उसके बेस पे आगे वाले टॉपिक आपको इजीली फास्ट समझ में आ जाएंगे और सारे क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। तो वो सब हमने एग्जाम ओरिएंटेड में उस अकॉर्डिंग बात करके इसको 115 आवर्स में डिजाइन करा है आपके लिए बैच। एंड फास्ट ट्रैक बैच में केवल कोई टॉपिक हमको बताया कि ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये क्या होता है, वो क्यों होता है, कैसे होता है, उसके बारे में बात फास्ट ट्रैक बैच में नहीं करी है। पर हाँ, सबसे खास बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप बैच कोई भी लीजिए, भले ही आपने फास्ट ट्रैक बैच लिया हो, एग्जाम ओरिएंटेड बैच लिया हो या In-Depth Full Course बैच लिया हो, अगर क्वेश्चंस कवरेज की बात करें तो माहौल है भाई तीनों ही बैच के अंदर। सर हमने मेन बुक के जितने भी बड़े और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो सारे कवर किए हैं। Questionnaire बुक जिसके अंदर हमने सारे आज तक के पास्ट एग्जाम्स के क्वेश्चन पेपर्स, आज तक की आरटीपीज, आज तक के mock test papers of the ICAI, आज और सर आपका जो स्टडी मटेरियल के जितने भी क्वेश्चन है वो सारे हमने कवर किए हैं Questionnaire में। एंड उनमें से जितने भी अच्छे क्वेश्चंस होते हैं जो सेल्फ करने में थोड़ा टाइम लगता है, वो सारे क्वेश्चन हमने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट या बड़े क्वेश्चन या अच्छे क्वेश्चंस जिससे आपके सारे कॉन्सेप्ट कवर हो जाए, वो सारे Questionnaire के क्वेश्चन भी हमने इन बैच में सॉल्व किए। और खास बात, सारे के सारे क्वेश्चन जो हमने फुल कोर्स बैच में सॉल्व किए वो के वो क्वेश्चन हमने एग्जाम ओरिएंटेड बैच में भी सॉल्व किए और वो के वो क्वेश्चन हमने फास्ट ट्रैक बैच में भी सॉल्व किए हैं। सो सरकार क्वेश्चन सॉल्विंग की बात करें तो सारे बैच में everything is covered, okay, same cover है। प्लस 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 अब आप कहेंगे सर सर अब आपने ये बता दिया कितने आवर्स का बैच है, कौन से बैच में किस तरह से कवरेज किया है, क्वेश्चंस किसमें कवर किए, सब में कवर किए, तो sir which batch as a student should we opt for? अगर हमारे एग्जाम्स May 24 में है या Nov. 24 एंड Onwards है, तो सरकार कौन सा बैच हमको लेना चाहिए if we are reading it for the first time? सरकार अगर आप देखो, आपने हो सकता है आपके ऑफिस में ड्यूरिंग आर्टिकलशिप Indirect टैक्स में काम किया हो, आपने डेफिनेटली इंटरमीडिएट लेवल पे Indirect टैक्स पढ़ा होगा, पर अगर आप एग्जाम्स के लिए पहली बार Indirect टैक्स पढ़ रहे हो, ट्रस्ट मी आपने ऑफिस में बहुत अच्छा काम किया होगा, पर अगर आप पढ़ाई कर रहे हो फॉर एग्जाम्स पर्पस, तो आपको अगर पहली बार पढ़ रहे हो तो you you must go for full course only, okay, in depth full course batch only, clear? पर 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 सर सर अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ाई करो तो फास्ट ट्रैक पे तो जाना ही नहीं चाहिए आपको।
फास्ट ट्रैक बैच पे आपको जाना ही नहीं चाहिए। It is my personal recommendation. Although उसमें सारे क्वेश्चंस हमने कवर किए जो फुल कोर्स में हमने कवर किए, बट फिर भी आपको एक बार टॉपिक समझना चाहिए कि ये कोई टॉपिक पर्टिकुलर टॉपिक कैसे आया, क्यों आया, ये चीजें आपको समझनी चाहिए। पर अब आपके साथ प्रॉब्लम क्या थी साहब? सर हमारे एग्जाम्स मई 24 में है। अगर आपके एग्जाम्स मई 24 में and if you are reading indirect tax for the first time, तो सर यहां पे स्पेसिफिकली इस अटेम्प्ट में एक इश्यू आता है, सर इस बार न्यू स्कीम जो लॉन्च हुई है उसके बाद हमको क्लासेस करने का टाइम उतना नहीं मिला जितना नॉर्मली हर अटेम्प्ट में बच्चों को मिलता है। सो, अगर हमारे एग्जाम्स मई 24 में है एंड आपकी अदर क्लासेस पेंडिंग चल रही है, ऑफिस से आपको छुट्टी लेट मिलने वाली है एंड आपका टाइम टेबल अलाउ नहीं कर रहा है फॉर 160 आवर्स का batch, then you can go for fast track, uh, you can go for exam oriented full course batch. ये 115 आवर्स में सारे कॉन्सेप्ट आप, आपके कवर करेगा और बहुत स्मार्टली हमने हर एक चीज को इसमें कवर करी है, जिससे आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आएंगे, क्वेश्चन भी आपके सारे हो जाएंगे और माहौल बन जाएगा एग्जाम्स के लिए बेटा। पर अगेन अगर आपकी अदर क्लासेस हो चुकी है, आपको इतना क्लासेस का लोड नहीं है, if your time table allows, आपका टाइम टेबल अगर परमिट करता है, then I will personally recommend कि फुल कोर्स इन डेप्थ के लिए ही जाइए आप। ओके, पर अगर आपका टाइम टेबल अलाउ नहीं करता है ऑब्वियसली, देन आप एग्जाम ओरिएंटेड के लिए जा सकते हो, full in depth full course batch नहीं लेंगे चलेगा साहब। नेक्स्ट बात, अगर आपके एग्जाम्स नवंबर 24 एंड Onwards है तो सरकार आपको in depth full course batch के लिए ही जाना चाहिए, क्योंकि you have sufficient time, not more than sufficient but you have sufficient time. और ये 160 आवर्स में डेफिनेटली सर हर एक टॉपिक अगर आप इन डेप्थ पढ़ेंगे तो पता है आप CA, CS या CA में प्रोफेशनल बनने के बाद आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज भी आपके हाथ में होती है। तो आपने अगर हर टॉपिक को इन डेप्थ पढ़ा ना सर, तो आपके लिए पूरा फील्ड ओपन हो जाता है। So you must go for in depth full course batch अगर आपके एग्जाम्स नवंबर 24 एंड Onwards है तो। पर हाँ अगेन आपको पता है कि साहब अभी तक हमने कोई क्लासेस शुरू नहीं करी है, हमारी बहुत सारी क्लासेस पेंडिंग है, या आपके घर में कुछ ऐसा फंक्शन होने वाला है जिसकी वजह से आप टाइम डिवोट नहीं कर पाएंगे पढ़ाई पे, टाइम बहुत कम है, शॉर्टेज हो रहा है टाइम का साहब, ना हो पाएगा, then you can go for exam oriented batch इस कंडीशन में अगर आप हो तो। Otherwise in depth full course batch ही लेना चाहिए आपको, क्योंकि आपके पास सफिशिएंट टाइम है। और हाँ, आप अभी बैच ले लीजिए, ये जो नया बैच आ रहा है हमारा, that batch you can take even आपके एग्जाम्स नवंबर 24 या उसके बाद है। ओके, आप ले सकते हो, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अमेंडमेंट जो आते हैं बहुत ज्यादा अमेंडमेंट नहीं होते हैं, और वैसे भी 31 अक्टूबर तक के अमेंडमेंट तो हम इस बैच में कवर कर लेंगे। मई 24 के लिए 31 अक्टूबर तक के अमेंडमेंट्स रिलेवेंट होते हैं। नवंबर 24 में अगर एग्जाम्स होंगे तो 30 अप्रैल तक के अमेंडमेंट रिलेवेंट होंगे आपके, और वो जो 1 नवंबर से लेकर 30 अप्रैल तक के अमेंडमेंट होंगे वो हम वैसे भी रिकॉर्ड करके यूट्यूब पे डाल देते हैं, उससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपने अगर चीजों को इनडेप्थ पढ़ा हुआ है तो अमेंडमेंट अपने आप समझ में आते हैं, क्योंकि अपन चीजों को जब पढ़ते हैं ना तो बहुत माहौल के साथ पढ़ते हैं, हर एक चीज का इन डेप्थ अगर चले गए आप तो अमेंडमेंट बहुत ईजिली आपके लिए कवर हो जाएंगे, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है सर। ओके, अब सर क्या ये जो बैचेस है ये स्टूडियो रिकॉर्डिंग है? नहीं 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 सरकार, सारे बैचेस, भले ही वो In-Depth Full Course बैच हो, भले वो Exam Oriented Batch हो या Fasttrack Batch हो, मेरे दोस्तों everything is covered, every point every question is covered in face to face batch माहौल। मतलब सर तीनों ही फेस टू फेस बैच का रिकॉर्डिंग है, एक परसेंट भी आप बोर नहीं होंगे, माहौल बनेगा, हर टॉपिक आपके एंड पर शानदार तरीके से इन डेप्थ कवर होगा बेटा। क्लियर? तो सरकार पॉइंट क्या है, हर टॉपिक माहौल के साथ कवर होगा, इन डेप्थ होगा या कितना होगा तो मैंने बता दिया आपको। हर टॉपिक माहौल के साथ, मतलब फेस टू फेस बैच का जब रिकॉर्डिंग होता है तो उसका माहौल अलग बनता है, इंटरेक्शन अलग होता है एंड एनर्जी बनी रहती है। एंड सर वो जो हंसी मजाक होती है, टू वे कम्युनिकेशन होता है, आपको ये फील आएगा कि आप फेस टू फेस बैच में ही बैठे हो, आप बोर नहीं होंगे। मतलब आप एक एक दिन में तीन तीन लेक्चर देखना चाहेंगे ना तो भी आप देख, देख पाओगे, कोई तकलीफ नहीं है मेरी गारंटी आपको। सर अब बुक्स कौन सी मिलेगी? सर आप फास्ट ट्रैक बैच लो, फुल कोर्स बैच लो या Exam Oriented Batch लो, सारी बुक्स आपको मिलने वाली है। अब मेरी सारी बुक्स में क्या आता है बेटा? सर थ्री वॉल्यूम मेन बुक आता है, दो वॉल्यूम Questionnaire बुक आता है एंड एक समरी बुक आती है और उसका भी समरी एक रामबाण चार्ट बुक आती है। ये सारी बुक आपको सारे बैच में मिलने वाली है। अच्छा, ये सारी बुक हम इसलिए देते हैं बेटा क्योंकि Exam Oriented Batch हो, फास्ट ट्रैक बैच हो या full course In-Depth batch हो, सब में ही हमने मेन बुक के क्वेश्चंस प्लस Questionnaire के क्वेश्चन भी आपको सोल्व कराया है, तो वो क्वेश्चन सोल्व करने के लिए आपको मेन बुक चाहिए, इसलिए वो सारी हमने बुक दी है। अच्छा, In-Depth Full Course बैच में हमने हर चैप्टर मेन बुक से ही पढ़ाया है। फास्ट ट्रैक बैच के अंदर हमने हर एक चैप्टर समरी बुक से पढ़ा हुआ है, प्लस एग्जाम ओरिएंटेड में हमने कुछ चैप्टर्स फुल कोर्स बैच से पढ़े हुए हैं, कुछ चैप्टर्स हमने समरी बुक से पढ़े हुए, डिपेंडिंग ऑन कॉन्सेप्ट किस तरह से मेरे को क्या पढ़ाना आपको, having regard to time constraint. आइए सरकार, बैच कमेंसमेंट डेट। सरकार बैच तो समझ में आ गए, पर शुरू कब हो रहे हैं sir? In-Depth Full Course batch is beginning on tenth of October. सरकार exam oriented batch is beginning from seventeenth of October and fast track batch शुरू होगा नाइन्थ ऑफ नवंबर से। Okay sir, what will be the completion date? क्या तीन तीन महीने बैच चलेगा? अरे ना, चिंता ना करे साहब, गए जमाने वो सर, कार्यक्रम खत्म हो गया तीन तीन महीनों वालों का। सर अब ये बैच कंप्लीट कब होंगे, ये बैच कंप्लीशन कब होगा? सर अगर दस नवंबर को, दस अक्टूबर को बैच शुरू हो रहा है, In-Depth Full Course batch, it will get complete by around twenty November. बीस नवंबर के आसपास आपका बैच खत्म पूरा। यस, अगर आप रेगुलर लेक्चर के साथ में तो सर आपको डेली बेस पे लेक्चर मिलते जाएंगे, डेली बेस पे आप देखते जाओ और माहौल के साथ ये बैच खत्म करो, इंक्लूडिंग ऑल क्वेश्चंस और Questionnaire के क्वेश्चन भी। ओके सर, बीस नवंबर या उसके आसपास, एक दो दिन ऊपर नीचे मान के चलिएगा आप, ये बैच आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। एंड सर सेवनटीन्थ अक्टूबर को हमारा Exam Oriented Batch शुरू होगा और पच्चीस नवंबर को बैच लगभग लगभग खत्म हो जाएगा। And sir fast track batch.
नाइन्थ नवंबर को शुरू होके थर्टीएथ नवंबर को गो गोवा गॉन सरकार। अच्छा, and last point sir, what is the difference in price? Sir the basic price of these three batches are full course in depth batch अगर आप लेते हो तो उसका प्राइस है गूगल ड्राइव, गूगल ड्राइव ये जो प्राइसेस हमने लिखे हैं ये गूगल ड्राइव मोड के लिखे हैं। अगर पेन ड्राइव की बात करें तो फाइव हंड्रेड रुपी एक्स्ट्रा है पेन ड्राइव का हर कोर्स में। ओके सर, गूगल ड्राइव का प्राइस कितना मालिक? In depth full course batch twelve thousand five hundred, exam oriented batch का प्राइस है eight triple nine and six nine five zero is of the price of for fast track batch. Okay, जिसमें सारी बुक्स वगैरह फिजिकली जो बुक्स हम डिलीवर करते हैं आपको वो सब इंक्लूडेड है गूगल ड्राइव मोड में। गूगल ड्राइव के Lectures एंड फिजिकल बुक्स आपको मिल जाएगी। हाँ, पर सरकार ये जब बैच हमने अनाउंस कर दिए हैं, अगर आप प्री बुकिंग लेते हो तो yes early bird discount, pre booking discount हमने इसमें हर बैच में थाउजेंड रुपी का रखा है। So if you want to opt for these batches you can avail these benefits and yes ultimately आपको बैचेस इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में फुल कोर्स बैच पड़ेगा एंड सर सेवन ट्रिपल नाइन में exam oriented full course batch आपको मिलने वाला है, जिसमें वन वन फाइव आवर्स में हम पूरा कोर्स कवर करने वाले हैं केवल सेवन ट्रिपल नाइन में and the fast track batch is of five nine five nine five zero. Okay so guys these are the details regarding the upcoming batches. So मस्त होके पढ़े, खुश होके पढ़े। एंड सर जिनके भी एग्जाम्स नवंबर 24 में है, सर ये मत समझना टाइम बहुत है, पूछ लो मई 24 वालों से, इन्होंने भी सोचा था तो कुछ महीनों पहले कि टाइम बहुत है, सर टाइम इतना नहीं है। सो ऑल द बेस्ट, मस्त होके पढ़े। जिनके भी एग्जाम्स मई 24 में है, जल्दी से अपना बैच बुक कर दीजिए। सेकंड थिंग, जिनके भी एग्जाम्स नवंबर 24 में है, बच्चों आप लेट ना करें, ये this is the perfect time. और हाँ, बहुत सारे लोगों को डाउट होता है सर हमारे एग्जाम्स नवंबर 24 में है या उसके बाद है, और अगर हम बैच बाद अभी ले लेंगे तो क्या पता इनडायरेक्ट टैक्स में हम भूल जाएंगे कॉन्सेप्ट। तो ये गारंटी अपनी भाई, मेरी गारंटी है, अभी छोड़ो एग्जाम के बाद भी जिस तरह से कोई टॉपिक हमने पढ़ा है वो टॉपिक आपको याद रहेगा अगर आपने full course in depth batch लिया है तो। क्लियर? सो डोंट वरी, जिनके भी एग्जाम्स नवंबर 24 या उसके बाद है वो भी ये करंट बैच को ले सकते हो। अमेंडमेंट्स हम जो भी आते हैं वो यूट्यूब पे वैसे भी अपलोड कर देते हैं along with amendment notes. So May 24, November 24 या उसके बाद जिनके एग्जाम्स है CA, CS या CMA Final, सरकार you can opt for any of these batches, जैसा मैंने आपको समझाया है वैसा। क्लियर? सो मस्त होके पढ़िए, खुश होके पढ़िए, which is more important, and planning करके उसको मस्त तरीके से एग्जीक्यूट करिए, which is the key of success for final level exams. All the best guys, माहौल जबरदस्त शानदार, खुश होके पढ़िए, मिलते हैं बैच के अंदर। Bye bye, take care and love you a lot, bye bye.